नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। बाल विकास CDP child development and pedagogy के क्लास नंबर थ्री में आप सभी का स्वागत अभिनंदन है। हर एक भाई बहन है गृहिणी का, सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों बात करेंगे बाल विकास के क्लास में तीस महत्वपूर्ण प्रश्नों की, और अभी तो हम क्लास टू में तीस तीस करके सिक्सटी क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हैं और आज भी तीस क्वेश्चन करेंगे, यानी टोटल हम क्लास नंबर थ्री में आपके नाइन्टी क्वेश्चन ही नब्बे प्रश्न कंप्लीट कर लेंगे। अगर आपने इसकी पिछली क्लासेस नहीं देखा है तो जाइए चैनल को विजिट कीजिए, सारी क्लासेज आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगी। क्योंकि टारगेट दोस्तों तीस में से ट्वेंटी एट प्लस अगर अच्छे तरीके से अंक पाना है और तीस में से बाल विकास में अट्ठाईस नंबर लाना है तो हर एक क्लास यहाँ पर इम्पोर्टेंट है। तो चलिए क्लास को कंटिन्यू करते हैं। पहला प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर है। स्पेशल शिक्षक भर्ती तैयारी आपके mp tet, ctet, uptet, reet exam की बात करते हैं। आपका अपना टीचर्स फैमिली। पहला प्रश्न है दोस्तों, प्रारंभिक अवस्था में शिशु अत्यधिक होते हैं। प्रारंभिक जो अवस्था होती है बच्चों में, शिशु जो है अत्यधिक क्या होते हैं? बहिर्मुखी, निस्वार्थ होते हैं, स्वकेंद्रित होते हैं या परोपकारी प्रवृत्ति के होते हैं। तो किस प्रकार के होते हैं सभी कमेंट कीजिएगा। तो प्रारंभिक अवस्था में जो शिशु होते हैं वह अत्यधिक स्वकेंद्रित होते हैं। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। दूसरा प्रश्न पूछा जा रहा है आप लोगों की स्क्रीन पर है कि निम्नलिखित में से कौन सी मध्य बाल्यावस्था की विशेषता है। देखिए बाल्यावस्था एक मध्य बाल्यावस्था होता है, ठीक है, उत्तर बाल्यावस्था, पूर्व बाल्यावस्था, किशोरावस्था, ये यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। इनका विशेषताएं आप लोग अच्छे तरीके से स्टडी जरूर कर लें। तो कौन सी विशेषता मध्य बाल्यावस्था की होगी? अमूर्त से या अमूर्त रूप से सोचने तथा वैज्ञानिक तर्क का प्रयोग करने की योग्यता का विकसित होती है। बच्चे तार्किक एवं मूर्त रूप से सोचना प्रारंभ कर देते हैं। अधिगम मुख्य रूप से संवेदी एवं चालक गतिविधियों द्वारा घटित होता है, या कह सकते हैं शारीरिक वृद्धि एवं विकास हेतु बहुत तेज होता है। देखिए मध्य बाल्यावस्था, मध्य बाल्यावस्था सभी लोग जानते हैं। बाल्यावस्था की जो छः से बारह वर्ष होती है, तो मध्य बाल बाल्यावस्था मतलब लगभग नौ वर्ष की आयु के वास की बात कर रहे हैं। तो जब मध्य बाल्यावस्था में बच्चा पहुंच जाता है तो जो है बच्चे के तार्किक एवं मूर्त रूप से सोचना प्रारंभ कर देता है। बच्चा जो है तार्किक रूप से, तार्किक या मूर्त रूप से सोचना प्रारंभ कर देता है, परिपक्व नहीं होता है, प्रारंभ कर देता है। इसलिए यहाँ पर मध्य बाल्यावस्था की विशेषता जो है बी ऑप्शन सही हो जाएगा। तीसरा प्रश्न है, बाल्यावस्था की अवधारणा से क्या अभिप्राय होता है? सभी कमेंट कीजिएगा। चार बटे तीन आपके ऑप्शंस दिए गए हैं। तो बाल्यावस्था की अवधारणा से जो अभिप्राय होता है वह समकालीन सामाजिक संरचनावादी वैज्ञानिकों के अनुसार यह एक सामाजिक संरचना है। क्या है यह? जो बाल्यावस्था की अवधारणा का अभिप्राय मतलब है समकालीन सामाजिक संरचनावादी मनोविज्ञान के अनुसार यह क्या एक सामाजिक संरचना है।
चौथा प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर है, प्रश्न पूछा जा रहा है, मानव विकास की वह अवस्था जिसे सुनहरी अवस्था कहा जाता है। काफ़ी बार यह पूछा गया प्रश्न है और VVIP very very important प्रश्न बन जाता है। तो मानव विकास यानी हमारी और आपकी जो विकास की अवस्था है उसे सुनहरी अवस्था, शैशवावस्था को, बाल्यावस्था को, किशोरावस्था को, प्रौढ़ावस्था को, तो किसको कहा जाता है? सभी नीचे कमेंट बॉक्स में अपने अपना कमेंट कीजिएगा। तो मानव विकास की वह अवस्था जिसे सुनहरी अवस्था का काल कहा जाता है वह दोस्तों बाल्यावस्था का काल। बाल्यावस्था के काल को सुनहरा अवस्था का काल कहा जाता है या सुनहरा अवस्था कहा जाता है। पांचवा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकास जो है उत्तर बाल्यावस्था के लिए उपयुक्त नहीं होगा? निगेटिव नकारात्मक प्रश्न है। तो उत्तर बाल्यावस्था के लिए उपयुक्त क्या नहीं हो सकता? देखिए, साधारण खेलों के लिए शारीरिक दक्षता अधिगम आवश्यकता होती है, व्यक्तिगत स्वतंत्रता प्राप्त करना, हम उम्रों के साथ रहने एवं सीखना, ये उत्तर बाल्यावस्था के लिए है। और उत्तर बाल्यावस्था का जो एज होता है वह नौ से बारह होता है और पूर्व बाल्यावस्था का जो होता है वह छः से लेकर नौ तक होता है। तो उत्तर बाल्यावस्था के लिए क्या उपयुक्त नहीं हो सकता? एक पुरुष या स्त्री की सामाजिक भूमिका प्राप्त करना, यह बाल्यावस्था में नहीं होता है। बाकी आपके ए सी डी ये तीनों उत्तर बाल्यावस्था की विशेषता उपयुक्त भी होगा, लेकिन आपका बी ऑप्शन नहीं होगा। अगला प्रश्न दिया गया आप लोगों के स्क्रीन पर है। हर एक क्वेश्चन यहाँ पर इंपॉर्टेंट है क्योंकि सिलेक्शन यहाँ पर सर्वोपरि हर एक भाई बहन हर गृहिणी का सभी का welcome अभिनंदन है। jaiswal sir आप सभी का अभिनंदन करते हैं। साथियों, प्रश्न इंपॉर्टेंट है कि छः से ग्यारह वर्ष के आयु वर्ग के बालकों की विशेषताएं क्या होती हैं। बालक स्वाभाविक एवं सक्रिय अधिगमकर्ता होता है या अधिगमकर्ता होने के लिए सीखने के शिक्षकों पर निर्भर रहता है। बालक शिक्षकों से ज्ञान प्राप्त करने में या दोस्तों बालक सीखने की रुचि प्राप्त करने में। यहाँ पे बी ऑप्शन होगा कि बालक स्वाभाविक एवं सक्रिय अधिगमकर्ता होता है, बालक जो है सीखने के लिए शिक्षकों पर निर्भर होता है, बालक शिक्षकों से ज्ञान प्राप्त करते हैं या बालक सीखने में रुचि नहीं रखता है। देखिए, छः से ग्यारह वर्ष के आयु वर्ग की बालकों की जो विशेषताएं हैं, विशेषताएं निम्नलिखित में से वह जो होगी कि बालक सीखने में रुचि नहीं रखता है। अब आप बोलेंगे बालक सीखने में रुचि क्यों नहीं रखता है, तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप लोग बता सकते हैं ऐसा क्यों हो रहा है। अगला प्रश्न दोस्तों स्क्रीन पर है, छः या सात वर्ष का बालक दूसरे के विचारों को स्वीकार करने योग्य नहीं होता है क्योंकि वह बहुत छोटा होता है, क्योंकि वह अहम केंद्रित होता है, क्योंकि वह बुद्धिमान नहीं होता है, क्योंकि वह कल्पनाशील होता है। सभी कमेंट कीजिएगा। देखिए, छः से सात वर्ष के बालक की बात कर रहे हैं तो बालक दूसरे के विचारों को स्वीकार करने योग्य नहीं होता क्योंकि वह अहम केंद्रित होता है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा।
आठवां प्रश्न साथियों पूछा जा रहा है कि दल या गैंग का सदस्य होने से समाजीकरण उत्तर बाल्यावस्था में बेहतर होता है। इनमें से कौन सा कथन इस विचार के विपरीत होगा? विपरीत मतलब आई होप आप लोग समझ गए होंगे, विलोम की बात करेंगे, ठीक है, एंटोनिम्स। तो दल या गैंग का सदस्य होने से समाजीकरण जो होता है वह उत्तर बाल्यावस्था से बेहतर होता है। यह कथन किसके विचार के विपरीत होगा? वयस्कों पर निर्भर न होकर सीखता है, जिम्मेदारियों को निभाना सीखता है, अपने समूह के प्रति वफादार होना सीखता है, या छोटी-छोटी बातों पर झगड़ा करते हुए अपने गैंग के सदस्यों से लड़ाई मोल लेता है। देखिए, दल या गैंग सदस्य होने से समाजीकरण उत्तर बाल्यावस्था में बेहतर होता है, इसका जो विपरीत होगा वह डी ऑप्शन ही हो जाएगा। ये छोटी-छोटी बातों पर झगड़ा करते हुए अपने गैंग के सदस्यों से लड़ाई मोल लेता है। ये क्यों? क्योंकि यह विचार विपरीत विचार पूछा जा रहा है, इसलिए आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है कि वयः संधिकाल में निम्नलिखित में से कौन बाह्य अभिव्यक्ति नहीं होगा? वयः संधिकाल में बाह्य अभिव्यक्ति नहीं होगा। प्रभुत्ता या सत्ता के विपरीत विरोध, अशांति हो गया, आत्मनिर्भर, आत्मनिर्भरता के प्रति आग्रही की बात करेंगे, सक्रिय खेलों के स्थान पर बैठ रहकर खेलना अधिक पसंद करना। देखिए, वयः संधिकाल में जो बाह्य अभिव्यक्ति नहीं होगा, देखिए प्रभुता सत्ता के विपरीत विरोध, अशांति, आत्मनिर्भरता के प्रति आग्रही, ये सभी क्या है आपके वयः संधिकाल में बाह्य अभिव्यक्ति हैं। लेकिन आपका सक्रिय खेलों के स्थान पर बैठे रहकर खेलना अधिक पसंद करना, यानी स्वयं नहीं खेलना। सक्रिय खेल जो होते हैं उनको क्या है, केवल बैठकर, क्या है, खेलों के स्थान पर क्या करें, बैठ रहकर खेलना अधिक पसंद करना, ये क्या हो जाएगा, वयः संधि में बाह्य अभिव्यक्ति आपका यह नहीं होगा। दसवां प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर है। प्रश्न हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि सिलेक्शन यहाँ पर 101% श्योर एंड प्योर है, क्योंकि हर एक क्वेश्चन हर एक सिलेबस आपके न्यू पैटर्न पर है। तो अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा कथन मिडिल स्कूल स्तर के विद्यार्थियों के विकास के सहमत नहीं रखता है? मिडिल स्कूल यानी सभी लोग समझ गए होंगे, प्राइमरी, मिडल और हायर स्कूल। तो इनमें से कौन सा कथन मिडिल स्कूल स्तर के विद्यार्थियों को सहमत नहीं रखता है? देखिए सभी जानते हैं अधिकांश विद्यार्थी विशेष रूप से स्वकेंद्रित हो जाते हैं। ये कहा मिडिल स्कूल से जो है या मिडिल स्कूल के विद्यार्थियों के विकास में सहमति आपका डी ऑप्शन नहीं रहता कि अधिकांश विद्यार्थी जो है विशेष रूप से स्वकेंद्रित हो जाते हैं, ये नहीं होगा। बाकी बौद्धिक एवं सामाजिक व्यवहार पर स्वप्रभाविता का महत्वपूर्ण प्रभाव होता है। इस अवस्था में अधिकांश बालक तीव्र गति से वृद्धि प्राप्त नहीं करते हैं। सामाजिक व्यवहार उत्तरोत्तर समवेत समूह के आदर्शों से प्रभावित होता है। तो ए बी सी ऑप्शन ये जो है मिडिल स्कूल के विद्यार्थियों के लिए सहमत रखता है, लेकिन डी ऑप्शन आपका सहमत नहीं रखता है, इसलिए according to question right option number D option सही हो जाएगा।
आइए जान लेते हैं इलेवेंथ नंबर प्रश्न आपका क्या पूछा रहा है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। खिलौने की आयु कहा जाता है पूर्व बाल्यावस्था को, उत्तर बाल्यावस्था को, शैशवावस्था को या इनमें से सभी को। देखिए काफ़ी बार यह प्रश्न पूछा गया प्रश्न है, इसलिए कंफ्यूज भी काफ़ी बार बहुत आप लोग हो जाते हैं। और मैं देखा हूँ काफ़ी बार जो हमारा फेसबुक पेज है jaiswal coaching center, वहाँ पर भी मैं पोस्ट एमसीक्यूज वगैरह करता रहता हूँ, नोट्स भी आपको करता रहता हूँ। तो आपने फेसबुक पेज नहीं ज्वाइन किया तो ज़रूर ज्वाइन करें। और वहाँ पे मैंने कमेंट देखता हूँ, काफ़ी सारे आप लोग कंफ्यूज भी हो जाते हैं। तो खिलौने की आयु किसको कहा जाता है? पूर्व बाल्यावस्था को खिलौने की आयु कहा जाता है। बाल्यावस्था को कहा जाता है, लेकिन कौन से? पूर्व बाल्यावस्था, जिसकी आयु छः से नौ वर्ष तक होती है, और उत्तर बाल्यावस्था की जो आयु है नौ से बारह वर्ष तक होती है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं होगी? पूर्व बाल्यावस्था मतलब छः से लेकर नौ वर्ष तक के बालक बालिकाओं की विशेषता नहीं होगी। दल समूह में रहने की अवस्था, अनुकरण करने की अवस्था, प्रश्न करने की, खेलने की अवस्था। देखिए हमारा जो प्रश्न करने का जो सी ऑप्शन दिया गया है वो आपको लग रहा होगा कि ये होगा, लेकिन देखिए पूर्व बाल्यावस्था की दल और समूह में रहने की अवस्था जो है यह विशेषता नहीं होती है। पूर्व बाल्यावस्था में क्या क्या विशेषता होती है? अनुकरण करने की, प्रश्न करने की। प्रश्न बच्चा बहुत करता है पूर्व बाल्यावस्था में, ये कैसे हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ, किस वजह से हुआ, ये प्रश्न बच्चा करता रहता है। और खेलने की अवस्था भी होती है, क्योंकि पूर्व बाल्यावस्था को खेलने की आयु कहा गया है, इसलिए खेलने की अवस्था भी हो जाएगी। तो ये ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। <coughs> अब देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है। प्रश्न इंपॉर्टेंट है कि शर्म तथा गर्व जैसी भावना का विकास किस अवस्था में होता है। बच्चा अगर कुछ गलती कर लेता, कुछ भी है, उसको शर्म करने लगता है, और गर्व अगर कोई अच्छी चीज़ करता है तो उसको गर्व महसूस होता है। तो ऐसी जो भावना होती है इसका विकास जो है किस अवस्था में होता है? शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था या वृद्धावस्था में होता है? सभी कमेंट कीजिएगा। तो सभी जानते हैं ऐसा जो है आपके बाल्यावस्था पर होता है। अगला प्रश्न है, बाल्यावस्था की प्रमुख मनोवैज्ञानिक विशेषता क्या है? तो बाल्यावस्था की जो प्रमुख मनोवैज्ञानिक विशेषता होती है, निर्भरता होती है, सामूहिक, सामूहिकता की भावना, धार्मिकता या अनुकरणात्मक प्रवृत्ति का अभाव। चार बटे तीन ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर दिए गए हैं। तो बाल्यावस्था की प्रमुख मनोवैज्ञानिक जो विशेषता होती है वह सामूहिक, सामूहिकता की भावना की बात करेंगे। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पंद्रहवां प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर है कि एक प्रशमान बारह वर्ष की आयु के बच्चे में सबसे अधिक होना संभव है। यानी एक प्रशमान आपको बताना है जो बारह वर्ष की आयु के बच्चे में सबसे अधिक संभव हो सकता है। वह यही हो सकता है कि समकक्षी के अनुमोदन के लिए बेचैनी होना।
क्योंकि 12 वर्ष किशोरावस्था के प्रगति पर होता है, इसलिए हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है कि पद संवेगात्मक क्रांति, पद संवेगात्मक क्रांति किस अवस्था से अधिक जुड़ा हुआ है? शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, ये दोस्तों प्रौढ़ावस्था से जुड़ा हुआ है। तो सभी जानते हैं संवेगात्मक की जब भी बात करते हैं, संवेगात्मक के क्रांति की बात करते हैं, तो ये पद दोस्तों किशोरावस्था की अवस्था में सबसे अधिक जुड़ा हुआ है, इसलिए आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वह अवधि जो वयस्कता के संक्रमण की पहल करती है उसे क्या कहते हैं? ऐसी अवधि दोस्तों जो वयस्कता के संक्रमण की, अब समझिए संक्रमण यानी विस्फोट की बात कर रहे हैं, तो वयस्कता के संक्रमण की पहल करती है वह अवधि किशोरावस्था कहलाती है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सहपाठियों का दबाव जब सबसे अधिक प्रभाव डालता है वह प्रारंभिक बाल्यावस्था पर, मध्य बाल्यावस्था पर, प्रारंभिक किशोरावस्था पर या उत्तर किशोरावस्था पर डालता है। तो सभी कमेंट कीजिएगा। देखिए सहपाठियों का दबाव जब सबसे अधिक प्रभाव डालता है तो वह हमारा देखिए जो प्रारंभिक किशोरावस्था होता है वह 12 से लेके 15 तक होता है और 16 से लेके 18 तक हमारा कौन सा होता है, उत्तर किशोरावस्था। तो उत्तर किशोरावस्था की बात करेंगे, 16 से 18 वर्ष की जो आयु होती है वह सहपाठियों का दबाव जब सबसे अधिक प्रभाव डालता है तो वह डी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। कोई भी डाउट हो आप लोग कमेंट कर सकते हैं, फीडबैक कीजिए, क्योंकि आपका कमेंट यहाँ पे सर्वोपरि है। आप सभी भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, शिक्षक बंधु हैं और jaiswal sir आप सभी का स्वागत अभिनंदन करते हैं अपने परिवार टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार। दोस्तों अगला प्रश्न है, इनमें से किशोरावस्था के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं दिया गया है? कई नवीन आंतरिक तथा बाह्य परिवर्तन दिखाई देते हैं, यह आयु अत्यधिक संवेगात्मक होती है, बुद्धि अपनी चरम सीमा तक पहुंचने का प्रयास करती है या आत्मचेतना कम हो जाती है। तो सभी जानते हैं किशोरावस्था के संदर्भ में जो कथन है कि कई नवीन आंतरिक तथा बाह्य परिवर्तन भी दिखाई देते हैं, यह आयु अधिक संवेगात्मक होती है, बुद्धि अपनी चरम सीमा तक पहुंचने का प्रयास करती है आपकी किशोरावस्था पर, लेकिन आत्मचेतना कम होना ये आपका किशोरावस्था के संदर्भ में कथन सही नहीं दिया गया है, इसलिए according to questions right option number D option सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, 16 वर्षीय बालक अपने आप में पृथक स्वनियंत्रित व्यक्ति की भावना को विकसित करने का प्रयास कर रहा है, तो वह विकसित कर रहा है, अर्थात दोस्तों 16 वर्षीय बालक है, मतलब वह किशोरावस्था का कहला जाएगा या कह सकते हैं उत्तर किशोरावस्था की बात करेंगे तो उस अवस्था में जो है बालक अपने आप पृथक स्वनियंत्रित व्यक्ति की भावना को विकसित करने का प्रयास कर रहा है, तो वह क्या विकसित कर रहा है, स्वायत्तता, क्या कर रहा है, स्वायत्तता विकसित कर रहा है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, ट्वेंटी क्वेश्चन कर चुके हैं, टेन क्वेश्चन और करेंगे, टोटल हम थर्टी क्वेश्चन करेंगे, क्योंकि तैयारी दोस्तों टारगेट हमारा थर्टी आप में से ट्वेंटी एट नंबर पाना है। और टोटल ऑल सब्जेक्ट की बात करें वन फिफ्टी में से वन ट्वेंटी फाइव प्लस का स्कोर प्राप्त करना है और यहीं से सिलेक्शन प्राप्त करना है। दोस्तों अगला प्रश्न है, स्टेनले हॉल के अनुसार अधिक तनाव और तूफान की अवस्था प्रौढ़ावस्था को कहा गया है, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, शैशव काल। तो कौन सी अवस्था, कौन सा काल जो है स्टेनले हॉल के अकॉर्डिंग जो है तू अधिक तनाव और तूफान की अवस्था है वह कहलाती है किशोरावस्था। स्टेटमेंट कथन भी आपको पता है, सीडीपी बाल विकास में पूछे जाते हैं, दो तीन प्रश्न आ ही जाते हैं, वो इंपॉर्टेंट होते हैं, अगर आपको कंफर्म पता होगा तभी आप लोग बता पाएंगे। अगला प्रश्न है, इनमें से किसका विकास किशोरावस्था में नहीं होता है? अहम केंद्रिता, अभिरुचियाँ, तर्क शक्ति या प्रेक्षण की योग्यता। देखिए दोस्तों, किसका विकास जो है किशोरावस्था में नहीं होता है। देखिए सभी लोग जानते हैं कि अहम केंद्रिता का विकास किशोरावस्था में नहीं होता है, बाकी अभिरुचियाँ, तर्क शक्ति, प्रेक्षण की योग्यता ये किशोरावस्था में होता है, लेकिन अहम केंद्रिता का विकास नहीं होता है। इसलिए according to questions right option number first option सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, फ्री में नोट्स पीडीएफ फाइल प्राप्त करना चाहते हैं तो आज ही टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल करें और वहां पर सर्च करें jaiswal Coaching Center। काफ़ी बार मुझे व्हाट्सएप आते हैं आपके, ये सर ग्रुप बताइए, कुछ नहीं करना, टेलीग्राम में आपको सर्च कर लेना है jaiswal Coaching Center। हर एक क्लास, हर एक सेशन के आपके फ्री ऑफ नोट्स मिल जाएंगे। कोई भी यहाँ पे पे नहीं, आप लोग कमेंट करते हैं सर कितने का पे है, बुक है, कॉपी, कुछ नहीं, केवल आपको फ्री में, क्योंकि यह राष्ट्र हित में शिक्षा का परिवार है, आपका परिवार है, टीचर्स फैमिली है, आवर फैमिली है। बात करेंगे अगले प्रश्न की कि बाल विकास के किस चरण में विपरीत लिंग की ओर अधिक आकर्षण दिखता है। तो सभी को पता होगा, हम बात करेंगे किशोरावस्था की बात करेंगे। बहुत ही अच्छा साधारण सा प्रश्न था। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर दिया गया है। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी अवधि किसी की विकासशील अवस्था में सामान्यतः संघर्ष की अवधि कहलाती है। प्रश्न को समझिएगा, प्रश्न इंपॉर्टेंट है। कौन सी अवधि किसी की विकास साल विकासशील में या विकासशील अवस्था में सामान्यतः संघर्ष की अवधि कहलाती है? तो सभी लोग जानते हैं, हम बात करेंगे किशोरावस्था की। किशोरावस्था अवधि में किसी की विकासशील अवस्था में सामान्यतः संघर्ष की अवधि कहलाती है। पच्चीसवां प्रश्न है, विकास की कौन सी अवस्था तूफान या तनाव एवं तूफान की अवस्था कहलाती है? तो सभी को पता होगा, हम बात कर रहे हैं किशोरावस्था की बात कर रहे हैं। बहुत ही अच्छा प्रश्न है। वीर पूजा की भावना जागृत होती है। वीर यानी वीर रस की बात करें, पूजा की भावना, तो ये वीर पूजा की भावना दोस्तों कब जागृत होती है? किशोरावस्था में, बाल्यावस्था में, प्रौढ़ावस्था में, या इनमें से कोई नहीं? सभी कमेंट कीजिएगा। तो वीर पूजा की जो भावना जागृत होती है वह सभी को पता है भाई किशोरावस्था पर होती है।
अगला प्रश्न है, शारीरिक एवं मानसिक परिपक्वता प्राप्त व्यक्तियों को क्या कहा जाता है? किशोर कहा जाता है, प्रौढ़ कहा जाता है, वृद्ध कहा जाता है या दोस्तों बालक कहा जाता है? सभी कमेंट कीजिएगा। तो शारीरिक एवं मानसिक परिपक्व प्राप्त जो व्यक्ति होते हैं उनको किशोर व्यक्ति कहा जाता है। अगला प्रश्न दिया गया है कि एक तेरह वर्षीय बालक बात बात में अपने बड़ों से झगड़ा करने लगता है और हमेशा स्वयं को सही साबित करने की कोशिश करता है, तो वह विकास किस अवस्था में होता है? प्रारंभिक बाल्यावस्था, किशोरावस्था, युवावस्था, बाल्यावस्था। देखिए आपके प्रश्न में ही आंसर दे दिया गया, तेरह वर्षीय बालक। तो तेरह वर्षीय बालक किस अवस्था पर आएगा सभी को पता है, ये आपकी किशोरावस्था पर आएगा, क्योंकि बारह से अठारह जो है किशोरावस्था का काल होता है। तो आपके प्रश्न पर ही उत्तर दे दिया जाता है। तो अगर आप अच्छे तरीके से समझ पाएंगे, प्रिपरेशन किया होगा, तो आप लोग अच्छे तरीके से क्वेश्चन को अटेंड कर पाएंगे। अगला प्रश्न है, तनाव और क्रोध की अवस्था जो कहलाती है वह सभी को पता है किशोरावस्था की काल कहलाता है। तीसवा प्रश्न है दोस्तों, सभी कमेंट कीजिएगा, मानवों या मनुष्यों में विकास का सबसे तीव्र गति से बालावस्था में होता है, किशोरावस्था में, शैशव में या यौवन अवस्था पर होता है? सभी कमेंट कीजिएगा। तो मानव या मनुष्यों के विकास के जो सबसे तीव्र गति से होता है वह किशोरावस्था पर होता है। तो ये रहे दोस्तों आज की क्लास नंबर तीन के तीस महत्वपूर्ण प्रश्न। तीस में से आपके स्कोर कितना है, ट्वेंटी प्लस है या ट्वेंटी फाइव प्लस है, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। हर एक भाई बहन है गृहिणी यहाँ पे कमेंट कीजिएगा। कमेंट करने से आपका कॉन्फिडेंस, आपका लेवल चेक होता है। तो ये सारी क्लासेज और इसकी पिछली क्लासेज आपने नहीं देखा है, आपको नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है, तो आप क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको क्या है, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे तो नोटिफिकेशन भी आने लगेगा। हर क्लास आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट ज्वाइन कर सकते हैं। और दोस्तों चलिए जल्दी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट क्लास पर। सभी मित्रों में, सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम।